जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना है आपने जो मैं न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। This is about the reopening of your schools. जो आपके स्कूल्स हैं वो रीओपन होने जा रहे हैं और ग्रीन और ऑरेंज जो जोन हैं उनमें ओपन होने की संभावनाएँ बताई जा रही हैं। सो जो मैं न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ इसको आप जागरण जोश पे देख सकते हैं। जागरण जोश जो है वो जो डेली न्यूज़ आपका पब्लिश करता है उसने ये जो न्यूज़ है वो पब्लिश की है। एंड आप देख सकते हैं इस न्यूज़ में कि आपके जो स्कूल्स हैं उसके रिलेटेड, आपकी रीओपनिंग से रिलेटेड जो स्टेटमेंट इन्होंने दिया है वो MHRD और NCERT के जो स्ट्रेटजी चल रही है कि कैसे आपके स्कूल्स को रीओपन किया जाए उसके बारे में है। और जो स्कूल्स हैं वो पहले ग्रीन और ऑरेंज जोन जो है उसमें रीओपन होंगे। जो एट्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स जो होंगे उनके लिए रीओपन होंगे स्कूल्स। नाउ बात करें अगर पॉलिसी की तो वो Odd-Even सिस्टम बनाने के बारे में चर्चा हो रही है NCERT और MHRD के बीच में कि बच्चों को जो है Odd-Even सिस्टम में बुलाया जाए सच that कि आपका सोशल डिस्टेंसिंग जो है उसको मेंटेन किया जा सके। जो सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो बहुत ज़रूरी है अब जो करंट सिनेरियो है। सो मैं आपको बता देता हूँ जो न्यूज़ इन्होंने पब्लिश की है उस न्यूज़ के अकॉर्डिंग क्या है। Many students and parents are wondering that CBSE schools are going to be reopened. Date अभी अनाउंस नहीं हुआ है। MHRD जो आपका डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री का, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, और NCERT इसके लिए डिफरेंट स्ट्रेटेजीज बना रही है कि कैसे हम स्कूल्स को रीओपन करेंगे लॉकडाउन के बाद, और Odd-Even जो मैनर है उसमें वो फॉर्मेट को फॉलो करने की बात कर रहे हैं। सो मीडिया रिपोर्ट्स की स्कूल माइट रीओपन ओपन हो सकती हैं विद 30 टू 50% अटेंडेंस, यानी कि आठवीं से बारहवीं क्लास की जो आपकी क्लासेज होंगी वो फिजिकल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स को फॉलो करते हुए 50% अटेंडेंस, यानी कि 50% बच्चे जो हैं वो M W F Monday Wednesday और फ्राइडे, एंड जो बचे हुए 50% बच्चे हैं वो हो सकता है टी टी एस। ये Odd-Even पॉलिसी डिफरेंट हो सकती है कि ओड डेट में कौन बच्चे आएंगे और इवन डेट में क्या आएंगे, वो सब बाद की बातें हैं जब आपके गाइडलाइंस आएंगी इनकी उसके बारे में है। बट अभी जो न्यूज़ है उसका ये है कि इस तरीके के कुछ आपके डिफरेंट नॉर्म्स जो है वो MHRD और NCERT लेके आ रही है cbse schools के लिए और अदर बोर्ड स्कूल्स के लिए कि वो सोशल डिस्टेंसिंग को भी मेंटेन कर सकें। साथ ही One more thing is that कि जो टीचर्स हैं उनको भी एक ट्रेनिंग मॉड्यूल प्रोवाइड किया जाए और टीचर्स को भी गाइडलाइंस फॉलो की जाए। टीचर्स के लिए भी गाइडलाइन बनाई जा रही हैं कि कैसे आप सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए स्टडी करेंगे, रेगुलर क्लासेज को इम्प्लीमेंट करेंगे और उन सब के बारे में जो है आपका MHRD वर्क कर रहा है। सो, आपका जल्द ही इसके बारे में डेफिनेट कोई गाइडलाइन ज़रूर आएंगी। सो स्टूडेंट्स से एक ही हमारा है कि आप लोग जो है पढ़ते रहें, बिल्कुल भी ऐसा ना सोचें कि आपकी क्लासेज नहीं होंगी, क्लासेज भी रेगुलर हो जल्द ही होने वाली हैं। एंड तब तक आपका जो ये पीक टाइम चल रहा है, जो बोर्ड वाले बच्चे हैं वो अपनी स्टडी करते रहें और जल्द ही जो आपकी गाइडलाइन होंगी लॉकडाउन से के रेस्पेक्ट में, उनको आप फॉलो करते हुए अपनी स्टडी को आपको नहीं छोड़ना है। नाउ जो जोन वाइज जो बात हो रही थी हमारी कि जो रेड जोन होगा उसमें अभी शायद schools ओपन नहीं होंगे, लेकिन ग्रीन और ऑरेंज जोन में जो आपके schools हैं वो ओपन हो जाएंगे। जो CBSE इन schools के बारे में डिफरेंट आपके लेके आ रही है कि जुलाई मंथ्स के अंदर वो आपके क्लासेज जो हैं वो Reopen हो जाएं एंड उसके लिए जो वर्किंग एनवायरनमेंट है वो क्रिएट किया जाए। ओके, सो जितने भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं, सो don't think कि आपकी जो क्लासेज नहीं हो रही है इसलिए आपको प्रॉब्लम हो रही है। आप जो जो टाइम आपके पास अभी अवेलेबल है उसका यूटिलाइज़ करें, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपका पास टाइम है कि आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग स्टडी करते रहें और डिफरेंट काइंड ऑफ जो आपके फॉर्मेट्स आएंगे उसके बारे में मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। जो Odd-Even system है या उसकी जो भी गाइडलाइन होंगी उसके रेस्पेक्ट में हम बाद में बात करते रहेंगे आगे के वीडियोज़ में। अभी के लिए ये है कि जो न्यूज़ मुझे यहाँ पे मिली है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। सो होप कि आप लोग स्टडी करेंगे और अपने बेटर मार्क्स के लिए, अपने अच्छे मार्क्स के लिए कंटिन्यू स्टडी करते रहेंगे। Thank you, keep watching, keep learning.